प्रिय भक्तों, आज हम आपको बताएँगे कि शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष की पूजा क्यों की जाती है। मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अगर अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ ही घंटी के निशान को दबाना नहीं भूलिएगा। हिंदू धर्म में पीपल वृक्ष का बड़ा ही महत्व है। हिंदू दर्शन की मान्यता है कि इसके पत्ते पत्ते में देवता का वास होता है, विष्णु का वास होता है। अथर्ववेद में इस वृक्ष के नीचे देवताओं का स्वर्ग बताया गया है। श्री भगवत गीता में भगवान श्री कृष्ण ने कहा है कि पी, पीपल के मूल में ब्रह्मा, मध्य में विष्णु जी और अग्रभाग में भगवान शिव जी साक्षात रूप से विराजित हैं। स्कंद पुराण के अनुसार पीपल के मूल में विष्णु, तने में केशव, शाखाओं में नारायण, पत्तों में भगवान श्रीहरि और फलों में सभी देवताओं का वास होता है। क्यों की जाती है शनिवार के दिन पीपल की पूजा? एक पौराणिक कथा के अनुसार लक्ष्मी और उसकी छोटी बहन दरिद्रा जो थी वो विष्णु के पास गई और प्रार्थना करने लगी कि हे प्रभु, हम कहाँ रहें? इस पर भगवान विष्णु ने दरिद्रा और लक्ष्मी को पीपल के वृक्ष पर रहने की अनुमति प्रदान कर दी। इस तरह वो दोनों पीपल के वृक्ष में रहने लगी। विष्णु भगवान की ओर से उन्हें यह वरदान मिला कि जो व्यक्ति शनिवार को पीपल की पूजा करेगा उसे शनि ग्रह के प्रभाव से मुक्ति मिलेगी, उस पर लक्ष्मी की अपार कृपा रहेगी। शनि के कोप से ही घर का धन नष्ट हो जाता है, मगर शनिवार को पीपल के पेड़ की पूजा करने वाले पर लक्ष्मी और शनि की कृपा बनी रहती है। इसी विश्वास के आधार पर, लोक कथा के आधार पर लोग पीपल के वृक्ष को काटने से आज भी डरते हैं। उसमें बताते हैं कि पीपल के वृक्ष को काटना ही नहीं चाहिए और अगर बहुत ज़्यादा जरूरी हो, उसके काटे बिना काम नहीं चले तो सिर्फ रविवार के दिन ही उसको काटना चाहिए। गीता में पीपल की उपमा शरीर से की गई है। वैज्ञानिक दृष्टि से भी पीपल का वृक्ष पर्याप्त मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करता है और ऑक्सीजन छोड़ता है। और पीपल के पत्ता हवा न भी हो तब भी हिलते नजर आते हैं। थोड़ी सी हवा की हिलने की वजह से तुलसीदास ने मन की चंचलता की तुलना पीपल के पत्ते के हिलने की गति से की गई है। पीपल वृक्ष का पूजन करने से कई तरह के लाभ प्राप्त होते हैं।
अमावस्या तिथि पर पीपल के वृक्ष में स्वयं भगवान विष्णु और लक्ष्मी जी का वास होता है, इसलिए अमावस्या तिथि पर पीपल पूजा से गरीबी दूर हो सकती है। स्कंद पुराण में बताया गया है कि पीपल की जड़ में विष्णु, तने में केशव, इसकी शाखाओं में भगवान नारायण, पत्तों में भगवान श्रीहरि और फलों में सभी देव, देवी देवताओं का हमेशा निवास होता है। पीपल की पूजा करने से मनुष्यों के हज़ारों पापों का नाश हो जाता है। पद्म पुराण के अनुसार पीपल को प्रणाम करने और उसकी परिक्रमा करने से आयु बढ़ती है। पीपल को जल चढ़ाने से सभी दोष शांत हो जाते हैं और दुर्भाग्य से मुक्ति मिल जाती है। पीपल में पितरों का वास माना जाता है, इसमें सब तीर्थों का भी निवास होता है, इसलिए मुंडन आदि पवित्र संस्कार पीपल के नीचे करवाने की परंपरा है। शनि यानी साढ़े साती की कहर से बचने के लिए हर शनिवार को पीपल पर जल चढ़ाकर सात बार पीपल की परिक्रमा करनी चाहिए। शाम को पीपल के नीचे दीपक जलाने से अक्षय पुण्य मिलता है बड़े बड़े परेशानियों से छुटकारा मिल जाता है। पीपल के पेड़ के नीचे वैसे तो रोज़ाना सरसों के तेल का दीपक जलाना चाहिए, यदि कि, किसी कारणवश ऐसा संभव न हो तो शनिवार की रात को पीपल के नीचे दीपक ज़रूर जलाएँ। पीपल के तने पर सफ़ेद कच्चा सूत लपेटने से सभी प्रकार के कष्टों से मुक्ति मिलती है। पीपल का पेड़ ही एकमात्र ऐसा वृक्ष है जो कभी कार्बन डाइऑक्साइड नहीं छोड़ता है, वह 24 घंटे ऑक्सीजन ही छोड़ता है, इसलिए इसके पास जाने से कई रोग दूर हो जाते हैं और शरीर स्वस्थ रहता है। अमावस्या और शनिवार के दिन पीपल के पेड़ के नीचे हनुमान जी की पूजा अर्चना करते हुए हनुमान चालीसा का पाठ करने से सभी कठिनाइयाँ दूर हो जाती है। रविवार के दिन पीपल पर जल नहीं चढ़ाना चाहिए, पर रविवार के दिन पीपल पर जल चढ़ाना जो है वो निषेध है। रविवार के दिन पीपल पर शास्त्रों के अनुसार रविवार को जो पीपल पर जल चढ़ाता है उसके घर में दरिद्रता आती है। पीपल के वृक्ष को, वृक्षों को कभी काटना नहीं चाहिए। ऐसा करने से पितरों को कष्ट मिलते हैं और वंश वृद्धि में रुकावट आती है। किसी विशेष काम से विधिवत नियमानुसार पूजन करने और यज्ञादि पवित्र कामों में लक्ष्य से पीपल की लकड़ी काटने पर दोष नहीं लगता है। तो बोलिए, जय श्री शनिदेव।